फटाक 30 सेकंड में खबरें डाउनलोड कीजिए Tak App.
इन्होंने जो भी नौजवानों का शोषण किया है, बेरोजगारी दर पैदा किया और जहां तक इन्होंने कानून व्यवस्था की बात किया है, अभी दोस्तपुर में एक फ्रेंचाइजी को गोली मारकर हत्या की गई, पूरे जिले में ये हाल है। अभी हमारे दुबेपुर में एक डकैती पड़ी, एकदम दुबेपुर चौराहे पर लूट के ले गए, एक वर्मा जी के यहाँ से डकैती पड़ी।
कांग्रेस पार्टी को जनता इसलिए वोट करे क्योंकि कांग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो आज़ादी से लेके तमाम जो भारतीय हैं उनकी समस्याओं से लड़ने वाली एक अकेली पार्टी है, जो आज भी इस कुशासन के खिलाफ सबसे ज्यादा लड़ाई लड़ने वाली जमीन पे कांग्रेस पार्टी है।
पुलिस सरकार के नियंत्रण से बिल्कुल बाहर नहीं है। पुलिस सरकार के नियंत्रण से अपने कार्यों को करने के लिए जो उनके वाजिब कार्य हैं उसको कार्य करने के लिए पूरी तरह फ्री है। हमारी पुलिस समाजवादी पार्टी की तरह की पुलिस नहीं है कि आईजी आशुतोष पांडे Akhilesh Yadav के पैर में बैठे हुए हैं।
नमस्कार, UP Tak की खास पेशकश यूपी किसका में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ में अभिषेक मिश्रा। विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ प्रथम चरण जिस तरीके से पास आता जा रहा है, उस तरीके से जमीन पर सियासत भी तेज हो चुकी है और यूपी किसका का कारवां आज पहुंचा है सुल्तानपुर में, वो क्षेत्र जो कांग्रेस का हमेशा से एक वर्चस्व रहा करता था, लेकिन समाजवादी पार्टी ने 2012 के चुनाव में इसे अपना गढ़ बनाया, पांचों सीटों पर कब्जा किया और उसके बाद 2017 में चार सीटों के साथ में बीजेपी ने कहीं ना कहीं इसमें फतेह हासिल की और कहीं ना कहीं यहां पर एक बड़े प्रतिशत के साथ में सामने आई। लेकिन इस बार की लड़ाई कैसी है और इस बार के मुद्दे क्या हैं, ये जानने के लिए आज हम सुल्तानपुर की धरती पर पहुंचे हैं। हमारी मौजूदगी कहां है पहले हम वो आपको बता देते हैं। हम मौजूद हैं सीताकुंड घाट पर और महाराज कुश की मूर्ति के सामने हमारे साथ जुड़ेंगे चार सियासतदान जो कि बात करेंगे अपनी सियासत की, जमीन के मुद्दों की और आखिर सुल्तानपुर में जनता क्या चाह रही है, इन तमाम सवालों के जवाब इन नेताओं से हम करेंगे। तो शुरुआत करते हैं आज के इस चर्चा की, लेकिन सबसे पहले हम आपका तारुफ करा देते हैं आज के हमारे साथ जुड़ रहे पैनलिस्टों के साथ। सबसे पहले शुरुआत होगी समाजवादी पार्टी से, जो कि हमारे साथ मौजूद हैं अशोक कुमार वर्मा, जो कि जिला उपाध्यक्ष हैं। उसके बाद बीजेपी का दारोमदार रखेंगे अनुराग पांडे, जो कि जिला संयोजक है भारतीय जनता पार्टी। कांग्रेस की तरफ से अपनी आवाज बुलंद करेंगे अमोल वाजपेयी जी, जो कि प्रवक्ता हैं, और BSP की तरफ से दारोमदार होगा डीएस मिश्रा जी पर, जो कि प्रत्याशी हैं सुल्तानपुर विधानसभा से। चलिए, आप सभी का स्वागत है। शुरुआत करते हैं यूपी किसका में। सबसे पहला सवाल बीजेपी से, आखिर सुल्तानपुर की जनता भारतीय जनता पार्टी को क्यों वोट करे? चार विधायकों का एतबार किया था 2017 में, 22 में दोबारा क्यों करे vote?
Law and order, investment friendly atmosphere, और इन्वेस्टमेंट एंड फ्रेंडली एटमॉस्फेयर इसलिए क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर ठीक है। लॉ एंड ऑर्डर जब ठीक रहता है तो सारा सब कुछ ठीक होता है। इसी वजह से सुल्तानपुर की जनता को विश्वास करना चाहिए पुनः।
लॉ एंड ऑर्डर के अलावा सुल्तानपुर को क्या मिला है पांच सालों में?
लॉ एंड ऑर्डर में सुल्तानपुर को पूर्वांचल एक्सप्रेस वे मिला है। लॉ एंड ऑर्डर के अलावा सुल्तानपुर को मेडिकल कॉलेज मिला है। लॉ एंड ऑर्डर के अलावा ट्रॉमा सेंटर मिला है। लॉ एंड ऑर्डर के अलावा जो है बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं आपके सामने जो आपको दिखेंगी कि आप जाइए तो आप एक्सेस लखनऊ से आप देख लीजिए सुल्तानपुर तक के बीच में फोर लेन मिली है। तो तमाम सारी कोई कोई चुनौती, हर चुनाव चुनौतीपूर्ण होता है।
तो चुनौती मान रहे हैं इस बार की 2022 के चुनाव में?
कोई चुनाव ऐसा थोड़ी कह सकता है कि नहीं हम एकदम जीतेंगे ही। हर चुनाव में चुनौतियां होती हैं, लेकिन चुनौतियों को पार करेंगे हम अपने राष्ट्रीय नेतृत्व के नीतियों के साथ, अपने प्रदेश नेतृत्व की नीतियों के साथ जो हमने चार साल काम किए हैं उसके आधार पर हम इस चुनौती को पार करेंगे और पार करके पुनः सरकार बनाएंगे।
चलिए, बीजेपी को लगता है कि दोबारा सरकार में आएगी। समाजवादी पार्टी क्या सोचती है, क्यों जनता वोट करे सुल्तानपुर की? सपा के प्रमुख मुद्दे क्या हैं, क्यों ही सपा?
समाजवादी पार्टी ने जो भी विकास का काम, जो अभी हमारे बीजेपी के भाई ने बताया ट्रामा सेंटर, वो समाजवादी पार्टी के समय से स्टार्ट हुआ था, केवल इन्होंने उद्घाटन करने का काम किया। पूर्वांचल एक्सप्रेस वे का काम समाजवादी पार्टी ने प्रारंभ किया था, उसको इन्होंने केवल उद्घाटन करने का काम किया। उसके अलावा इस गोमती नदी पर तीन पुल समाजवादी पार्टी के कार्यकाल में कटावा, इमिलिया और यहाँ सिरवारा घाट पर तीन पुल बने। महिला ताल नए ढंग से बनाया गया। और उसके अलावा प्रत्येक विधानसभा में त्वरित ग्रामीण सड़क योजना के तहत कम से कम सौ सौ किलोमीटर हर विधायकों के क्षेत्र में सड़कें बनाई गई। लोहिया आवास योजना और लोहिया ग्राम योजना के तहत गांव का विकास किया गया। पंडित जनेश्वर मिश्रा ग्रामीण योजना के तहत गांव का विकास किया गया। हमारी सोच गांव, किसान, मजदूर, गरीब और नौजवान की को विकास करने की है और हम इनके मुद्दों के साथ जा रहे हैं।
इन मुद्दों के साथ में आप चुनाव में जा रहे हैं।
इन, इन्होंने जो भी नौजवानों का शोषण किया है, बेरोजगारी दर पैदा किया और जहां तक इन्होंने कानून व्यवस्था की बात किया है, अभी दोस्तपुर में एक फ्रेंचाइजी को गोली मारकर हत्या की गई। पूरे जिले में ये हाल है। अभी हमारे दुबेपुर में एक डकैती पड़ी, एकदम दुबेपुर चौराहे पर लूट के ले गए एक वर्मा जी के यहाँ से डकैती पड़ी। पूरे जिले का कानून व्यवस्था क्या, पूरे प्रदेश की कानून व्यवस्था खराब है। केवल एक कानून व्यवस्था का एक ढिंढोरा पीट रहे हैं कि इनकी कानून व्यवस्था अच्छी है।
चलिए विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन बाकी दलों का क्या कहना जान लेते हैं। कांग्रेस पार्टी का गढ़ गढ़ रहा है समाजवाद ये सुल्तानपुर, लेकिन समाजवादियों ने इसको हथियार लिया था और अब बीजेपी के चार विधायक हैं। कांग्रेस पार्टी को क्यों जनता वोट करे दोबारा सुल्तानपुर की?
कांग्रेस पार्टी को जनता इसलिए वोट करे क्योंकि कांग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो आज़ादी से लेके तमाम जो भारतीय हैं उनकी समस्याओं से लड़ने वाली एक अकेली पार्टी है, जो आज भी इस कुशासन के खिलाफ सबसे ज्यादा लड़ाई लड़ने वाली जमीन पे कांग्रेस पार्टी है। महंगाई, बेरोजगारी, अराजकता, जो भी किसान के मुद्दे हो उन पर लड़ने वाली अकेली एक कांग्रेस पार्टी है। इसलिए कांग्रेस को वोट देना चाहिए। और जिनको भी सुल्तानपुर तक की जहां तक बात हो रही है, सुल्तानपुर में जितने भी यहाँ पुराने काम हैं, आप एक चीनी मिल देख लीजिए, आज चला नहीं पा रही है सरकार। चीनी मिल पे क्या वादा करके आए थे, यहाँ तक कि प्रधानमंत्री जी ने भी चीनी मिल के लिए बहुत से बातें की।
नहीं, लेकिन ऐसा क्या हुआ जो जनता ने समाजवादी और भाजपा पे भरोसा कर लिया, ऐसा क्या हो गया?
ऐसा होता रहता है। लोगों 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 को जिस तरीके से दिग्भ्रमित किया गया, टू जी, कोल जी, जीजा जी, आप बताइए कितने झूठ बोले गए जो झूठ के बल पे। लेकिन ये झूठ की दीवार ज्यादा दिन खड़ी नहीं रहेगी, बस थोड़े दिन और हैं, कांग्रेस पार्टी आपको फिर से पुनः उसी परचम के साथ सत्ता में दिखने जा रही है।
कांग्रेस पार्टी का दावा है वापसी हो रही है। BSP से सवाल कर लेते हैं। मिश्रा जी बताइए, समाजवादी पार्टी गढ़ बना रही थी, बीजेपी की बचाने की लड़ाई है, कांग्रेस पार्टी कह रहे हैं हम बदले की बदलने की राजनीति कर रहे हैं, आप अपने आप को कहां देख रहे हैं इस लड़ाई में? BSP का क्या जनाधार होगा, सुल्तानपुर क्यों वोट करें आप?
देखिए, BSP का जनाधार क्या होगा ये तो पूरी प्रदेश जानती है। 27% मूलभूत वोटों के साथ बहुजन समाज पार्टी पूरे प्रदेश में चुनाव लड़ने जा रही है और हमारे वोटर जो गरीब मतदाता हैं, दलित मतदाता हैं, पिछड़े मतदाता हैं, वो हमारे बेस वोटर हैं। सबसे बड़ी चीज जिस बात को आप ये सपा वाले कह रहे हैं कि अपराध है, अरे इनको तो शर्म आनी चाहिए। कहने में भी थोड़ा सा मतलब भाजपा में तो अत्याचार दुराचार जो बढ़ा बढ़ा ही है, सपा तो एक ऐसी दल है कि उसके आने के लोग इतने घबराए हुए हैं कि कहीं सपा ना आ जाए, इसलिए सारे वो वोटर जो गाय गोरू इनको चल रहा है भाजपा को, वो सारे के सारे वोटर नाराज वोटर आज बहुजन समाज पार्टी के साथ खड़े हैं।
नहीं, सत्ताईस परसेंट जो आपको गिना रहे हैं वो तो गिर करके पंद्रह फीसदी तक आ गए।
Law and order no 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 हमारा आप पूरे देश का वो सॉरी पूरे प्रदेश का आप डाटा निकाल लें, पूरे प्रदेश का डाटा आज ये कह रहा है कि हम हर चुनाव में हमारा वोट प्रतिशत बढ़ा है, हम कभी भी अपने वोट प्रतिशत को कम नहीं किए हैं। इनका ये लोग आज मीडिया के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू ये कह रहे हैं कि हम दलित मतदाताओं पर प्रहार कर रहे हैं, दलित मतदाताओं पर प्रहार।
BSP ऐसा सीधा सीधा सवाल है, BSP ऐसा क्या दावा कर रही है जो जनता पे एतबार करे?
अरे भैया आपका देखिए सबसे सबसे बड़ा दावा बहुजन समाज पार्टी का, जो जो सारी दुनिया यहाँ सारे लोगों से पूछ लीजिए, लॉ एंड ऑर्डर अगर किसी दल के दे सकता है कोई, बहन कुमारी मायावती जी हैं, या आपकी भी अंतरात्मा से पूछिएगा, लॉ एंड ऑर्डर अगर देना है तो बहुजन समाज पार्टी से बेहतर कोई भी ऐसी दल नहीं है जो बहन कुमारी मायावती जैसा सुशासन दे सके।
समीकरण को छोड़िए, चलिए लॉ एंड ऑर्डर आप मानते हैं कि बड़ा मुद्दा है।
एकदम लॉ एंड ऑर्डर, अभी हमारे सपा के भाई ने कहा कि लॉ एंड ऑर्डर नहीं रहेगा, भाजपा के भाई ने कहा लॉ एंड ऑर्डर नहीं रहेगा। अरे आप बताओ ना कौन सा लॉ एंड ऑर्डर दे रहे हो? रोज डकैती, छिनैती, मरैती रोज हो रही है, आप कहाँ आपके जनप्रतिनिधि छुपे हुए हैं?
चलिए जवाब ले लेते हैं, बीजेपी से जवाब ले लेते हैं।
विकास का मुद्दा सुनिए आप।
BSP कह रही है, समाजवादी साफ साफ आरोप लगा रही है लॉ एंड ऑर्डर जिसकी शुरुआत आपने अपने वक्तव्य की की थी वही सबसे खराब है।
जी। देखिए, विपक्ष का काम ही होता है बोलना, अगर वो विरोध नहीं करेंगे तो किस बात के विपक्ष? तो वो तो हर चीज तो नहीं सर, एक मिनट, मैंने आपके बीच में
मेरे विपक्ष तो आप भी हैं,
बोलिए, सबको बात होगी।
नहीं बोला।
हाँ बोलिए।
मैं विपक्ष का काम ही होता है बोलना, हर व्यक्ति विपक्ष का बोलेगा ही कि सब कुछ खराब है, लेकिन वास्तविकता क्या है ये जनता जान रही है, वास्तविकता जनता जान रही
नहीं, ब्राह्मणों को लेकर के लगातार विपक्ष ने सवाल किए, एनकाउंटर से लेकर के जो तो हत्याएं हो रही थी, गोरखपुर में व्यापारी को मार दिया गया, ये सवाल जो थे इसको आप कैसे एड्रेस
है। नहीं, ठीक है, आपकी बात सही है। ब्राह्मणों को लेकर क्या सवाल हुआ?
नहीं, ये कहा जा रहा था ना, विपक्ष ने कहा कि ब्राह्मण जो एनकाउंटर है विकास दुबे हो गए, तमाम तरह के खुशी दुबे को लेकर के।
हाँ नहीं, ठीक है, ब्राह्मण जो है जो भी ये बात करते हैं सर, मध्य मध्य में बोलना उचित नहीं है सर, बीच में नहीं बोलना चाहिए।
उनको क्यों जेल में डाले हुए? खुशी दुबे का एक अपराध बता दें बस।
आप अपनी बात रखिए उनसे।
मध्य में अगर आप बोलेंगे तो मैं अपनी बात नहीं रख पाऊंगा। ब्राह्मणों की बात जो कर रहे हैं, ब्राह्मण अगर कोई अपराध, कोई भी अपराध करे, चाहे वो ब्राह्मण हो, ठाकुर हो, छत, मुसलमान हो, यादव हो, कोई भी हो, उसको दमन होना चाहिए। और विकास दुबे के साथ जो हुआ वो ठीक हुआ।
नहीं, खुशी दुबे की को लेकर के सवाल,
खुशी दुबे क्या, खुशी दुबे के साथ क्या है? अगर हम चार लोग एक साथ हैं और कोई अपराध कमिट होता है तो निश्चित रूप से जो चार लोग हैं, अब उनका तो इन्वेस्टिगेशन होगा, इन्वेस्टिगेशन में जो पाया जाएगा वो किया गया। अगर खुशी दुबे का अपराध कहीं ना कहीं तो होगा, नहीं तो कोर्ट ने तो उनको छोड़ दिया होता, कहीं ना कहीं तो इनकी एलिजेंस उससे मिली होगी, नहीं तो कोर्ट छोड़ देती, नहीं छोड़ा, इसका मतलब कहीं ना कहीं उनकी लिप्तता चाहे थोड़ी सी हो रही होगी।
एक एक सवाल बीजेपी जो बार बार समाजवादी पार्टी से उठाती है वो ये कि फर्क साफ है, माफिया राज, गुंडा राज, हम इमारतें गिरा रहे हैं, ये अवैध कब्जे को रोका गया है, क्या ये नैरेटिव सपा का था जिसको तोड़ रही बीजेपी?
अवैध कब्जा तो अभी यही सुल्तानपुर में आप चलिए कि बीजेपी के लोग किस तरह से यही मंदिर के पास जमीन पर कब्जा कर रहे हैं, यहीं के भाजपा के नेता कब्जा कर रहे हैं। आप जाइए, हाईकोर्ट ने रोक लगाई थी जिले में। और जहां आप गुंडा राज, माफिया राज की बात कर रहे हैं, मेरा अपना मानना है कि पुलिस को जज नहीं बनना चाहिए। पुलिस का काम है कि किसी भी अपराधी के खिलाफ जो भी उसने अपराध किया उसकी पूरी रिपोर्ट अदालत में भेजे। अदालत किसी को सजा फांसी दे, दे सकती है, पुलिस को सजा देने का अधिकार नहीं है।
मतलब आपको लग रहा है कि पुलिस ने अपने हाथ में ले रखा है शासन?
पुलिस ने तो पूरे प्रदेश में इतनी ज्यादा मौतें कस्टडी डेथ हुई है इस का, काल में कि इतना पूरे कई वर्षों में नहीं हुई। और अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार ने बाकायदा उत्तर प्रदेश की पुलिस पे आरोप लगाया है कि यहाँ इस तरह जो पुलिस जो है वो जो है काम कर रही है कि मानवाधिकार का उल्लंघन कर।
कस्टोडियल डेथ में सवाल उठा रहे हैं, कह रहे हैं कि कस्टोडियल डेथ यूपी में सबसे ज्यादा हुई है, पुलिस की कार्रवाई पर सवाल है कि पुलिस सरकार के नियंत्रण से बाहर थी?
देखिए, पुलिस सरकार के नियंत्रण से बिल्कुल बाहर नहीं है। पुलिस सरकार के नियंत्रण से अपने कार्यों को करने के लिए जो उनके वाजिब कार्य हैं उसको कार्य करने के लिए पूरी तरह फ्री है। हमारी पुलिस समाजवादी पार्टी की तरह की पुलिस नहीं है कि आईजी आशुतोष पांडे Akhilesh Yadav के पैर में बैठे हुए हैं। हमारी पुलिस जो कानून को तोड़ेगा उस कानून का का रक्षण का काम करेगी। हमारी पुलिस किसी पार्टी की पार्टी का की अनुयायी बन के नहीं चलती। हमारी पुलिस, हमारी पुलिस
लेकिन जब कानपुर के व्यापारी की पीट पीट कर हत्या हो जाती है और उसके बाद में जब कार्रवाई की ना होती है तो निलंबन करने में आपको एक हफ्ते से दस दिन लग जाते
देखिए, निश्चित निश्चित रूप से देखिए, इतना बड़ा प्रदेश है, इतना बड़ा प्रदेश है, आप किसी आ, आप आ, देखिए, आप ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को रोक नहीं सकते हैं, आप जो है छोटे मोटे क्राइम्स को नहीं रोक सकते, आप ऑर्गेनाइज्ड क्राइम्स को रोक सकते हैं। और छोटे मोटे क्राइम के पीछे आपका फॉलोअप क्या हुआ, आपने क्या कितनी तेज फॉलोअप किया, वो इंपॉर्टेंट है। पुलिस की तत्परता, सरकार की तत्परता इस बात से दिखाई पड़ती है कि फॉलोअप कितनी तेज हुआ। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम आप बता दीजिए, मैं भूल सकते हैं आप इस बात को कि समाजवादी पार्टी में इलाहाबाद की सड़कों पर राजू पाल को किस तरह दौड़ा दौड़ा के गोली मारी गई थी, आप भूल सकते हैं। मुख्तार अंसारी के लोगों ने किस तरीके से कृष्णानंद राय की गोली शरीर में साठ से सत्तर गोलियां पाई पाई गई थी, आप भूल सकते हैं थानों में उस समय पुलिस को किस तरह पीटा जाता था, आप भूल सकते हैं कि समाजवादी पार्टी के नेता किस प्रकार जो है पुलिस वालों को मारते थे।
मतलब तुलना की जाए तो आपको लगता है कि तुलना में आपने बेहतर प्रदर्शन किया पाँच साल में?
ये मैं देखिए, मैं आपको थोड़ा सा अगर आप एक मिनट का समय दें, मैं थोड़ी थोड़ा सा आपको ले जाता हूँ।
नहीं, थोड़ा समय नहीं, क्योंकि हम बाकी आपने अपनी बात रख दी, हम दोबारा आपके पास आएंगे।
हाँ हाँ मैं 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 हाँ ठीक।
कांग्रेस पार्टी बताइए, महिलाओं को 40 प्रतिशत टिकट देने की आपकी नेता ने बात की है, पहली लिस्ट में दिख भी रहा है, क्या महिला नेता रिप्रेजेंटेशन के लिए आपको चाहिए या चुनाव जिताने के लिए भी? क्योंकि आपकी स्थिति तो ऐसी है कि अगर सीटें नहीं आएंगी तो आप किंग मेकर कहां से बनेंगे?
नहीं, महिलाओं को जो 40 प्रतिशत टिकट देने की बात हमारी नेता श्रीमती प्रियंका गांधी जी ने किया है, वो उनके अधिकार को देख के किया है। राजनीति में रिप्रेजेंटेशन जैसे महिलाओं का नीचे जन्म से लेके मृत्यु तक हर जगह महिलाओं का रोल है, तो क्या राजनीति में महिलाओं का रोल नहीं होना चाहिए? उस सोच से ओतप्रोत होकर हमारी नेता ने उनको रिप्रेजेंटेशन देने की बात की।
नहीं, लेकिन विपक्ष बाकी पार्टियां आपसे सवाल ये करती हैं कि ये फॉर्मूला राजस्थान में क्यों नहीं लागू होता, ये फॉर्मूला वहां क्यों नहीं लागू होता जहां आपकी सरकार है, वहां तो आपने एक्सपेरिमेंट किया नहीं।
नहीं, शुरुआत कहीं से होनी चाहिए ना, कहीं से तो आप बच्चा एक पढ़ेगा पहले ना कि सीधे पांच पढ़ लेगा। आज हमने उत्तर प्रदेश से शुरुआत की है और उसको बार बार हमारी नेता ने कहा है कि आने वाले समय में हम चाहेंगे कि अन्य प्रदेशों में भी लागू हो। चूंकि वो यहाँ की जनरल सेक्रेटरी है, उत्तर प्रदेश प्रभार है उनके, इसलिए उन्होंने उत्तर प्रदेश में ये लागू किया। और जहां तक भाजपा के महोदय बता रहे हैं कि अपराध और ये सब भ्रष्टाचार, यही यही सुल्तानपुर का नगर का भाजपा का चेयरमैन सबसे भ्रष्ट चेयरमैन साबित हुआ है, जिसको यहाँ की लोकल डीएम की अथॉरिटी ने दोषी बनाया, लोकायुक्त में उसके खिलाफ जांच हुई, लोकायुक्त ने उसको दो, वहां दोषी बनाए गए। लेकिन पहली ऐसी उत्तर प्रदेश की सरकार है जिसने लोकायुक्त के भी आदेश को नजरअंदाज कर दिया और उसको अभी भी भ्रष्टाचारी बना के घुमा रहे हैं और लगातार भ्रष्टाचार कर रहे हैं।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है, आपने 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 लॉ एंड ऑर्डर पे अपनी बात रखी।
लाइन आर्डर पे
ये बताइए, 40 परसेंट महिलाओं की बात कांग्रेस कर रही है, टिकट दे रही है, आपकी तो सर्वोच्च नेता ही महिला है, मुख्यमंत्री रह चुकी है लगातार। आपको लग रहा है कि जिस तरीके का प्रचार हम चूंकि देख रहे हैं वर्चुअल हो चुका है, लेकिन आपकी सर्वोच्च नेता अभी तक ना तो कोई रैली कर रही है, ना उनका डिजिटल प्रचार हो रहा है, ना उनका डिजिटल संबोधन हो रहा है, आखिर ऐसा क्यों?
देखिए, सबसे बड़ी चीज जान लीजिए, जो हमारे मतदाता हैं, हमारे बेसिक मतदाता जो हैं, उनके पास अभी घरौंधा नहीं है, छप्पर है, छप्पर है तो बिजली नहीं है, बिजली है तो चार्जर नहीं है, चार्जर है तो लाइट नहीं है, और इन सब के बावजूद वो बेचारे पढ़ नहीं पाते, लिख नहीं पाते हैं। ये डिजिटल प्रचार और ये कोरोना, ये दोनों भाजपा के विनाश का कारक हो गया गया। ये जान लीजिएगा आप, कतई मेरे मतदाता को न डिजिटल प्रचार चाहिए और न डिजिटल हाइप चाहिए कि वो ऊपर उड़ करके हवा में उड़े।
नहीं तो बहन जी का संदेश कैसे सुनेगा आप?
और बहन जी के संदेश, एक बुकलेट हमारी आई है, लोग जा जा करके हमारे संगठन में बूथ स्तर पर लोग लगे हुए हैं, वो रात बिरात जिस तरह से आप देखिए चौरासी से हमारी बहुजन समाज पार्टी की सरकार चली, लोग जाते थे गांव में कहते थे चुपचाप उसके तख्ते के पास बैठ जाते थे और तख्ते के पास बैठ करके एक परिचर्चा करते थे, गांव में एक परिचर्चा होती थी, उसके तहत हम उसी
लेकिन आपको लगता है कि बीजेपी जिस हाईटेक टेक्नोलॉजी के साथ प्रधानमंत्री का नमो ऐप पे संबोधन हो रहा है, आपकी समाजवादी पार्टी को देख लीजिए, कांग्रेस पार्टी ने उसके साथ में उसके साथ में लड़ाई
अरे नमो का संबोधन सुनिए, जो मजाक कर रहा हो नमो के साथ में, उसका क्या नमो संबोधन होगा? अरे गाय गोरू चर जा रहा है, रात भर जो किसान रखा रहा है जाकर के उसमें, मतलब वो हाल हो गई है। आप चले जाओ ना, एक एक हजार गालियां पब्लिक दे रही है, ये इनके विनाश के लिए पूरा हो गया। लेकिन सबसे बड़ी चीज इनका ये, और उन एक दूसरी पार्टी है सपा, सपा क्या कर रही, विजय रथ निकाल। अरे भैया चुनाव हुआ नहीं, अभी कोई कार्य हुआ नहीं, आप विजय रथ निकाल, विजय कैसे हो जाएगी भाई? आप बताओ कौन सी ऐसी थ्योरी है? क्या आप, आप भी वही चक्कर चला रहे हो कि डालोगे कहीं पहुंचेगा कहीं, जो जो फर्जी चीजें थी।
नहीं तो आपको लगता है कि बुकलेट के प्रचार से आपकी बात पहुंच जाएगी और आपका मतदाता आपका मतदाता इतना जागरूक
अरे विश्वास मानिए, सुनिए तो, ये मैं मतदाताओं को बता दूं, ये दल तो क्या लड़ेंगे, इनको आज तक प्रत्याशी ढूंढने नहीं मिल रहा है, आज तक प्रत्याशी अंतिम दिन तक नहीं घोषित कर पा रहे हैं। तीनों दल हमारे खड़े हुए हैं, हमारे यहाँ दो दो महीने तीन तीन महीने, मैं खुद व्यक्तिगत एक एक दरवाजे पर पहुंच करके प्रचार कराया हूँ। एक सौ अट्ठासी सुल्तानपुर विधानसभा का मैं प्रत्याशी हूँ।
आपकी भी तो आपकी भी तो तिरपन उम्मीदवारों की लिस्ट आई है पहली।
नहीं नहीं नहीं, हमारी तिरपन उम्मीदवारों की वो दूसरी वो, वो चीजें जो आती हैं, वो घोषणाएं होती हैं कि ये ये चीजें, ये सिंबल वाली वो लिस्ट है। हमारी सारी लिस्टें तीन सौ पचपन के लगभग पार हो चुकी हैं और हम लोग एक एक द्वार पर पूरा चार सौ बयालीस बूथों के एक एक द्वार पर पहुंच करके अपनी अपनी दस्तक दे रहे हैं और जाकर के लोगों से मिल करके उनकी समस्याओं को नोट करके उनके फोन
चलिए, आपको लगता है कि आप जनता से कनेक्ट करके ये काम कर पाएंगे?
एकदम।
आप बताइए, मुझे आपसे जानना चाहता हूँ, ये छुट्टा जानवर की समस्या तमाम समाज के ये जितने नेता उठा रहे हैं, आपको लग रहा है कि ये एक बड़ा इशू होगा इस चुनाव में?
देखिए, ऐसा है कि छुट्टा जानवर की समस्या को कोई डिनाई नहीं कर सकता है। छुट्टा जानवर की समस्या एक समस्या है, लेकिन ये पब्लिक मेमोरी इतनी शॉर्ट होती है कि यही, कि यही जितने लोग हैं, यही एक समय अरे गाय बहुत कट रही है, अरे गाय बहुत कट रही है, आज अगर वो आराम से घूम रही है तो अब छुट्टा जानवर की समस्या है। और दूसरी चीज समझिए, सरकारी नियंत्रण, सरकार के स्तर पर छुट्टा जानवरों को पकड़ने की कोशिश होती है, उसको इकट्ठा करके ले जाके रखा जाता है, फिर जो लोग हैं दूसरे जानवर छोड़ देते हैं। सर, देखिए, कोई भी सरकार हो, चाहे इनकी हो, चाहे मेरी हो, चाहे इनकी हो, कोई भी सरकार जब तक पब्लिक पार्टिसिपेशन नहीं होगा कोई भी योजना सफल नहीं हो सकती है। और पब्लिक और पब्लिक पार्टिसिपेशन और और रही बात रही बात रही बात रही बात प्रत्या, प्रत्याशी की बात कर रहे थे, रही बात प्रत्याशी की बात करते, प्रत्याशी उन्हीं पार्टियों को सबसे पहले मिल जाते हैं, इनके कोई आधार नहीं होता है। इस बात को आप समझ लें।
तो प्रत्याशियों के आधार की आप बात कर रहे हैं, समाजवादी पार्टी से पूछ लेते हैं। आपके यहाँ पर कई मंत्री आ गए, तीन मंत्री आ चुके हैं बीजेपी के, अब Akhilesh Yadav कह रहे हैं अब किसी को नो एंट्री का बोर्ड लग गया है, अब कोई नहीं आएगा। तो यहाँ के नेताओं के भरोसे और यहाँ आप जो अलग अलग छोटे छोटे दलों को जोड़ रहे हैं उसी के भरोसे ही सपा की नहीं आए, अपना संगठन भी है?
नहीं नहीं, अपना संगठन तो हमारा समाजवादी पार्टी का संगठन बूथ तक बना हुआ है और एक एक बूथ पर हमने 20-20 लोगों को समाजवादी पार्टी को जोड़ने का काम किया है। बूथ तक हमारा संगठन है।
तो फिर गठबंधन की जरूरत क्यों पड़ गई? हम आपके तमाम छोटे छोटे दलों के साथ
नहीं, हम तमाम जो छोटे छोटे दल हैं उनको साथ लाना चाहते हैं, क्योंकि उसमें तमाम ऐसे लोग हैं कि जो धोखा में, धोखे में चले गए थे बीजेपी के साथ, गुमराह होके चले गए थे, कुछ उम्मीदों से चले गए थे, तो वो जब हमारे साथ आएंगे तो उस वर्ग का जैसे राम
धोखा में क्या उसे मौका परस्ती नहीं कहेंगे? स्वामी प्रसाद मौर्य BSP में रहते हैं, सरकार बनती है, बीजेपी में जाते हैं, अब आपके पास आए तो क्या ये मौका परस्ती नहीं है?
नहीं, वो गुमराह होके गए थे कि अपने अपने वर्ग के लिए नहीं, मौका परस्ती में वो नहीं आए हैं। वो समाजवादी पार्टियों की नीतियों में समाजवादी पार्टी की विश्वास आस्था व्यक्त करते हुए और कमजोर तबके को, पिछड़े वर्ग के, दलित वर्ग के लोगों के उत्थान के लिए हमारे साथ आए हैं। जो बीजेपी ने जिनका शोषण किया है, गरीबों का, पिछड़ों का, किसानों का, नौजवानों का, जो उनके साथ धोखा हुआ है, गुमराह किए हैं, अपने एजेंडे पर जो काम नहीं किए हैं, वादे तो बड़े लंबे लंबे किए कि मैं दो करोड़ नौकरी दूंगा, किसानों की आमदनी दुगुनी करूंगा।
अच्छा ये बताइए, पूर्वांचल एक्सप्रेस वे मिला सुल्तानपुर को मानते हैं, पूर्वांचल एक्सप्रेस वे को आप कहते हैं आपने दिया था, लेकिन काम बीजेपी सरकार पूरा कर रही है, तो ये नाम की राजनीति है क्या?
नहीं, इन्होंने तो काम में भी कटौती कर दी, उसकी ऊंचाई कम कर दी, उस पर मंडियां बननी थी, उसकी चौड़ाई कम कर दी, लिंक रोड कम कर दिया, इन्होंने तो उसमें भी धोखा और किया। और यहां तक कि अपने ठेकेदारों को लगा करके घटिया निर्माण कराने का काम किया, उद्घाटन जल्दी जल्दी में कर दी, अभी तक ब्रिकेटिंग नहीं हो पाई है, नब्बे से अधिक दुर्घटनाएं इनकी वजह से हो गई, उद्घाटन जल्दी से कर दिए, उसके किनारे किनारे तमाम काम होना था वो नहीं हो पाया है। तो ये
क्या जल्दी थी बीजेपी, क्या जल्दी थी? वो कह रहे हैं पूरा काम यहाँ तो पूरा काम नहीं हो पाया, उसके पहले आपने उद्घाटन कर दिया।
देखिए, समाजवादी पार्टी का तो बड़ा चरित्र खराब है, क्या बोलूं मैं। पंद्रह हजार करोड़, पंद्रह हजार करोड़ रुपए में पंद्रह हजार पंद्रह पंद्रह हजार पंद्रह हजार पंद्रह हजार करोड़ रुपए में पंद्रह हजार करोड़ रुपए पंद्रह
सर्टिफिकेट आप लेके घूमेंगे, ये बिल्कुल गलत है, ऑब्जेक्शनेबल है। चरित्र लांछन
बोले बोले अपनी बात बात बोलने दीजिए।
हजार करोड़
हाँ बोलिए,
पंद्रह हजार
सर्टिफिकेट मांगिए पहले चरित्र का, उत्तम चरित्र का।
बोलिए, बात करने दीजिए। आप आप आपसे बोलेंगे तब आप बोलेगा।
देखिए देखिए देखिए, नहीं, हाँ, मैं इसका इसका भी जवाब दे देता हूं। व्यक्तियों का चरित्र होता है, पार्टी का चरित्र उस व्यक्तियों के चरित्र में इसमें अच्छे और बुरे सब होते हैं, उनसे मिला के बनता है। तो ये केवल डिबेट को डिरेल करने का प्रयास है। कांग्रेस का जैसे हमेशा रहा है कि कहीं कोई काम होता है डिरेल करिए।
गुणवत्ता को लेकर के, गुणवत्ता को लेकर के जो सवाल हो रहा है,
तो चलिए, हाँ, मैं, मैं, मैं अगर आपके और समाजवादी पार्टी का और, और समाजवादी पार्टी का असली समाजवादी पार्टी का असली समाजवादी पार्टी का समाजवादी
देखिए को, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, कोश एक मिनट एक मिनट, कोशिश होगी, एक मिनट, कोशिश होगी हमारी कि मुद्दों पे बात हो जाए, तू तू मैं मैं नहीं, तू तू मैं मैं नहीं करे। एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
समाजवादी पार्टी का
सीधा सवाल यह है कि गुणवत्ता को लेकर के सवाल उठा रहे हैं, आपको ऐसी जल्दी क्या थी, क्या और समय ले सकते थे, ऐसा क्यों?
हाँ हाँ देखिए देख, देखिए ऐसा है कि जब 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 मैं समाजवादी पार्टी की बात कर रहा था तो आप स्पष्ट देख लीजिए अंतर। यहां पर भारतीय जनता पार्टी के बहुत समर्थक है, कोई टोका टोकी नहीं कर रहा है। ये समाजवादी पार्टी के दो सज्जन हैं, ये पूरे में हल्ला मचाए हुए हैं। ये है इनका असली रूप, इसलिए हम लोग विरोध करते हैं।
चलिए बताइए, ठीक है ठीक है। पूर्वांचल के अलावा ये बताइए कि सुल्तानपुर के मुद्दे क्या हैं, सुल्तानपुर को क्या चाहिए? आप तो कह रहे हैं कि चलिए अब धोखे में चली गई थी दो बार सरकारें, यहाँ की जनता सरकार को लेकर के, आप क्या मान रहे हैं सुल्तानपुर की क्या जरूरत है, आप कैसे पूरा करेंगे?
सुल्तानपुर की जरूरत है कि लोगों को सबसे पहले तो जो ये आम समस्या हो गई है छुट्टा जानवरों से निजात की, इसमें इसमें ये भी आप डिस्कस कीजिए कि इन्होंने जितनी गौशालाएं बनाई उसमें किस तरीके का किस कदर का भ्रष्टाचार हुआ है।
इसके अलावा ही हमने डिस्कस कर लिया। हाँ, इस मुद्दे के अलावा दूसरे मुद्दों पर भी आ जाएं जो ज्यादा जरूरी है।
इनको इनको यहाँ यहाँ निजात जाम से मिलनी चाहिए। जहां तक मैं शहर की बात कर रहा हूँ, यहाँ रोजगार के लिए छोटे मोटे उद्योगों का जो है एक चक्र बनना चाहिए जो पिछले 30-32 साल में कहीं नहीं दिखा। सुल्तानपुर को निर्बाध विद्युत आपूर्ति के लिए यहाँ चाहिए। ये जो कागज पे बन रहा मेडिकल कॉलेज है उसको मूर्त रूप में सुल्तानपुर को चाहिए। सुल्तानपुर को भी बहुत कुछ चाहिए। सुल्तानपुर के लिए सिर्फ एक डिग्री कॉलेज के एन आई पी एस एस था, वो भी कांग्रेस की देन थी। उस टक्कर का कभी कोई, इस टक्कर का कभी कोई डिग्री कॉलेज दोबारा यहाँ नहीं है।
चलिए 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 आप बता दीजिए चलते चलते, BSP की सरकार आएगी अगर, जो आपको लगता है, तो क्या प्रमुख प्रमुख क्या आपके प्रमुख मुद्दे हैं, क्या कैसा विकास होगा?
देखिए, सड़कों में ये जो एक साल से सड़कें खुद ही पड़ी हुई हैं, ये भाजपा वाले जो नाटक कर रखे हैं, इस सब, सब सड़कों को दोहरीकरण करके, चौड़ीकरण करके, नालों को का डेवलपमेंट करके, पानी का सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट जो गोमती गंदा गंदी हो रही है उसको बचाना, एक एक गलियों को चौड़ा करके पक्की सड़कों का वो करना, गांव में मछुआरों के लिए और जो निषाद बस्तियां हैं उनमें बांध मंडी के बनाना, उनके पुनरुद्धार के लिए, डेवलपमेंट के लिए।
तो दोबारा पत्थर और मूर्तियां तो नहीं लगेंगी?
नहीं नहीं, कतई नहीं। तो बहन जी ने पत्थर मूर्तियां, देखिए पत्थर, आप जिस पत्थर की बात कर रहे हो आप ना, आज लखनऊ घुसते हो ना, या तो आपको लगता होगा कि एक लखनऊ नया बना है।
नहीं, मतलब वो काम वो काम पूरा हो गया कि अभी बाकी है?
हर हर महा हर हाँ वो काम सब पूरा हो गया है। हमारे विकास के मुद्दे गरीबों के, दलितों के घर घर तक सड़कें पहुंचाना, उनको जल पा, पानी पहुंचाना, उनको हर तरीके के सुविधाओं का, और सबसे बड़ी बेरोजगारों के लिए रोजगार के सुअवसर करना।
चलिए ठीक है, रोजगार को आप मुद्दा मानना है। चलिए बात कर लेते हैं। आखिर में एक सवाल सभी से हम लेते और आपसे भी लेंगे, समाजवादी पार्टी कितनी सीटें देखती है इस बार के चुनाव में, कितनी सीटें आप ला रहे हैं?
हमारी सीटें साढ़े तीन सौ से ज़्यादा सीटें जीतने के गठबंधन के साथ जीत-, जीतने का लक्ष्य है और हम इतनी सीटें जीतेंगे।
चलिए साढ़े साढ़े तीन सौ का दावा है।
भाजपा का पूरी तरह सफाया होगा।
बीजेपी कितना दावा आप कर रहे हैं, कितने सीटें?
अब अब मुंगेरी लाल के हसीन सपने ठीक ही हैं, लेकिन 300 प्लस सीट हम पाएंगे।
तीन सौ सीट बीजेपी। कांग्रेस पार्टी खाता खोल रही है, कितना खोल रही है, कितना लेके आ रही है?
कांग्रेस पार्टी इस तरह की गणितीय उस पर विश्वास नहीं करती है। कांग्रेस पार्टी यहाँ पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएगी उत्तर प्रदेश में। कांग्रेस की तरफ लोग देख रहे हैं।
कोई तो आंकड़ा होगा, कुछ तो दिमाग में होगा, कुछ तो संगठन ने तय किया होगा कितना हम लेके आएंगे।
अब बहुमत का मतलब इसको हम मैं क्या बताऊं कि बहुमत में कितनी सीटें चाहिए, इसको तो सभी लोग जानते हैं। बहुमत बहुमत से हमारी सरकार आ रही, 200 पार निश्चित ही होनी चाहिए।
चलिए बहुमत मतलब दो सौ पार, दो सौ पार। चलिए अब BSP कितना मान के चल रही, कितना इस बार?
देखिए, बहुजन समाज पार्टी सरकार 2022 की बनाने जा रही है। आप सीटों का आकलन कर रहे हैं तो 200 से 300 के बीच हमारी सीटें होंगी। हमारे पास कोई ऐसा कैलकुलेशन नहीं है कि हम कितना करें। सुल्तानपुर की मौजूदा पांचों सीट बहुजन समाज पार्टी जीतने जा रही है, ये आम पब्लिक से सोच लीजिए, पूछ लीजिएगा।
चलिए, BSP को लगता है कि सुल्तानपुर की पांचों सीटें उसके पास होगी और तमाम दलों ने अपने अपने दावे की हैं, लेकिन सवाल अभी भी बरकरार है कि आखिर सुल्तानपुर को पिछले पांच सालों में क्या वो चीजें मिली जिसके लिए वो हकदार था। राजनीति क्षेत्र में हमेशा हावी रही कांग्रेस के बाद समाजवादी पार्टी और बीजेपी को गढ़ बनाने का मौका मिला, लेकिन 2022 में जनता किसका साथ देगी ये तो मतदान ही बताएगा। लेकिन यूपी किसका का कारवां लगातार जारी रहेगा। हम अलग अलग जनपदों में जाएंगे और आपको बताएंगे कि आखिर उत्तर प्रदेश का मूड क्या है और आने वाले समय में किसकी बनने जा रही है उत्तर प्रदेश में सरकार। फिलहाल के लिए मेरे सहयोगी संदीप के साथ मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।